आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
देखिए क्वेश्चन हमें दिया हुआ है कि पत्थर की एक स्लैब, पट्टिका हम उसे कहते हैं, का क्षेत्रफल शून्य दशमलव तीन छः मीटर स्क्वायर दिया हुआ है और उसकी मोटाई यहाँ पर शून्य दशमलव एक मीटर के रूप में दी हुई है। इसकी निचली सतह जो 100 डिग्री सेल्सियस की भाप के संपर्क में है और इसका ऊपरी सतह ऊपरी सतह पर इसके शून्य डिग्री सेल्सियस की बर्फ का एक ब्लॉक उस पर रखा हुआ है, जिससे एक घंटे में 4.8 किलोग्राम बर्फ पिघल जा रही है। तब पत्थर के स्लैब की ऊष्मा चालकता का मान कितना होगा वो पूछा जा रहा है, जबकि बर्फ के गलन की गुप्त ऊष्मा का मान हमें तीन दशमलव तीन छह गुणा दस की घात पाँच जूल प्रति किलोग्राम दिया हुआ है। विकल्प में उसके मान हुए हैं, जहां पर विकल्प एक रूप में इसका मान एक दशमलव जूल प्रति मीटर प्रति सेकंड प्रति डिग्री सेल्सियस के रूप में, बी के मान यहाँ पर एक दशमलव दो नौ के रूप में, सी का मान दो दशमलव शून्य पाँच और डी का मान एक दशमलव शून्य दो जूल प्रति मीटर प्रति सेकंड प्रति डिग्री सेल्सियस पे दिया हुआ है। तो पहले जो दिया है हमें, इसके लिए इसके आरेख को हम देखें। स्लैब हमारे पास हुआ, इस क्षेत्रफल को देखें तो अनुप्रस्थ का क्षेत्रफल कुछ इस तरह से होगा, तो इसका मान हमें कैपिटल ए के रूप में दिया हुआ है। कितना है ये हमारे पास है शून्य दशमलव तीन छः, ये किसमें होगा मीटर वर्ग पर। ये है हमारे पास, उसकी मोटाई बताई जा रही है। मोटाई को अगर हम कुछ इस तरह से अगर ले लें, ये इतनी मोटाई है, हम ये लेके चलते हैं और इसे एल से व्यक्त किया जाता है, तो एल का मान यहाँ पर कितना शून्य दशमलव एक, ये किसमें है मीटर के रूप में, ठीक है। अब इसकी निचली सतह पर सौ डिग्री सेल्सियस निचली सतह जो हमें दिख रही है, दो सतह हमारे पास अगर मौजूद होते हैं तो इसे पहला सतह हम कहें और इसे दूसरा सतह हम कहें, तो इस तरह से पहला सतह जो भाप के संपर्क में है, इस तरह से अगर हम देखें तो ये भाप के संपर्क में है, ठीक है। और भाप के लिए उसका तापमान कितना होता है, भाप के लिए उसका तापमान होता है 100 डिग्री सेल्सियस के रूप में। इस तरह से इसके ऊपरी सतह पर शून्य डिग्री सेल्सियस पर बर्फ का एक ब्लॉक रखा हुआ है। मान लीजिए वो ब्लॉक कुछ इस तरह से हो, बर्फ का टुकड़ा, और ये बर्फ है तो इसका तापमान कितना शून्य डिग्री सेल्सियस है, तो शून्य डिग्री सेल्सियस हमने इसे ले लिया। बोला जा रहा है कि लगने वाले समय के रूप में एक घंटे में चार दशमलव आठ किलोग्राम बर्फ पिघल जा रही है, तो स्लैब के लिए उसकी ऊष्मीय चालकता गुणांक का मान हमें निकालना है, जिसके लिए अगर हम उसे कैसे प्रस्तुत कर रखें, ठीक है। और हमें दिया हुआ है कि मात्रा कितनी है, एम एम मात्रा है चार दशमलव आठ किलोग्राम जो बर्फ है, ठीक है। कितने समय में चली जा रही है, कितने समय टी के रूप में हमारे पास बोला है एक घंटे में। एक घंटे को अगर हम सेकंड में परिवर्तित करना चाहें तो साठ गुणा साठ मतलब छत्तीस सौ, ये किसमें आएगा। हम किसी पदार्थ में उष्मीय ऊष्मा प्रवाह की दर का सूत्र लिखो, अगर हम क्यू से प्रदर्शित करना चाहें तो क्यू बटे टी के रूप में हम उसे लिखेंगे, इसका मान होगा के ए, यहाँ पर तापमान में परिवर्तन को टी वन ऋण टी टू के रूप में लिखें और नीचे हम उसके मोटाई को लिख लेते हैं एल के रूप में, ठीक है। तो यहाँ पर टी वन क्या होगा, टी वन यहाँ पर होगा सौ डिग्री सेल्सियस, सौ डिग्री सेल्सियस से शून्य डिग्री सेल्सियस तक क्या है, ऊष्मा बह रही है। लेकिन अगर हम उसमें देखें तो ऊष्मा का जो मान होता है, यहाँ पर केवल ऊष्मा का मान अगर हम देखें तो ये बनता है के ए यहाँ पर टी वन ऋण टी टू के रूप में, और यहाँ पर स्मॉल टी जो समय को बता रहा है, और यहाँ पर एल का मान, ये हमें ऊष्मा के मान को बता रहा है, ठीक है। और ऊष्मा की जो मात्रा होती है बर्फ के पिघलने के रूप में, ये उसके द्रव्यमान और उसके जिस रूप में वह ऊष्मा के रूप में पिघलती है या अवस्था परिवर्तित होती है। तो एल एफ़ अगर हमने ले रखा तो लेटेंट हीट ऑफ़ फ्यूजन मतलब गुप्त ऊष्मा हम किसके कहते हैं? गलन की गुप्त ऊष्मा के रूप में प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पर हमें ऊष्मा के लिए ऊष्मा की मात्रा के रूप में दो मान मिले, समीकरण एक और समीकरण दो से। इस तरह दोनों के मान को अगर हम तब उसे हम यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक एवं दो से, एक एवं दो से, ठीक है। क्या बनेगा ये? यहाँ पर बनता है कि ए बनेगा यहाँ पर टी वन ऋण टी टू के रूप में और ये स्मॉल टी और नीचे हम इसके मान को देखें तो ये एल के रूप में, ठीक है। ये हमारे पास बनता है एम गुणा यहाँ बनता है एल एफ़ के रूप में, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखें आगे मान डालना है के का मान, के का मान बस यहीं रखते हैं हम, बाकी सारे मानों को हम ले गए तो एम गुणा यहाँ पर बनता है एल एफ़ के रूप में, सारे मान हमें दिए हुए हैं, एल यहाँ पर हमने ला दिया। अब यहाँ पर मान देखते हैं तो ये बनता है ए गुणा टी वन ऋण टी टू और यहाँ पर बनेगा स्मॉल टी के रूप में, सारे मानों को हम रखेंगे। एम का मान यहाँ पर कितना, चार दशमलव आठ किलोग्राम बर्फ जो है पिघल जाती है। एल एफ का मान यहाँ पर दिया है तीन दशमलव तीन छः गुणा हम लिखें तो दस की घात यहाँ पर पाँच, ठीक है। एल का मान हमारे पास शून्य दशमलव एक मीटर के रूप में दिया हुआ है, जबकि अगर हम नीचे मान को देखें तो ए हमारे पास है अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल के रूप में शून्य दशमलव तीन छः मीटर स्क्वायर। तापमान में परिवर्तन का मान अगर हम देखें सौ डिग्री से शून्य डिग्री तो तापमान में परिवर्तन सौ डिग्री आएगा। और स्मॉल टी का मान कितना, अगर हमने सेकंड में परिवर्तित करा तो छत्तीस सौ सेकंड उसे कहा। इस तरह हल करने के बाद के का मान अगर हम देखते हैं तो के का मान हमारे लिए ऊपर की तरफ अगर हम देख रहे हैं तो चार दशमलव आठ है, यहाँ पर पूरा अगर हमने हल किया तो तीन दशमलव तीन छः, ठीक है, उसे बाकी हम एक साथ हल करते हैं। और नीचे मान हमारे पास बचे हैं शून्य दशमलव तीन छः के रूप में, और यहाँ पर मान देखते हैं तो छत्तीस, बाकी मान कट चुके हैं वहाँ पर। के का मान अगर हम यहाँ पर देखें हल करने के बाद तो इसका मान हमारे पास आता है एक दशमलव दो चार, ये किसमें होगा, जूल प्रति मीटर प्रति सेकंड प्रति डिग्री सेल्सियस के रूप में। तो ये हमें बता रहा है ऊष्मा चालकता गुणांक के मान को उस पत्थर की स्लैब के लिए, यही हमसे प्रश्न में पूछा गया था। तो उसका मान हमारे पास एक दशमलव दो चार के रूप में आता है। तो विकल्प में हम, हम देखें तो एक दशमलव दो चार जूल प्रति मीटर प्रति सेकंड प्रति डिग्री सेल्सियस के रूप में है। विकल्प ए पे हमारा मान सही होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।